बिहार में आजकल बहुत उथल पुथल हुआ है, उस पर क्या बोलिएगा? जो Lalan Singh अध्यक्ष थे वो रिजाइन दे
Lalan Singh जी को चुनाव लड़ना है, सांसद भी हैं, चुनाव लड़ेंगे तो राष्ट्रीय नीतीश कुमार जी अलग भी हो जाए, कोई बड़ी बात थोड़े बात।
नीतीश रहते हुए
क्या लग रहा है बीजेपी में फिर आएंगे नीतीश कुमार जी? ऐसा सब भावना लग रहा है।
मुझे नहीं लगता है कि नीतीश कुमार जी की वापसी बीजेपी में होगी।
बिहार में आजकल बहुत उथल पुथल हुआ है, उस पर क्या बोलिएगा? जो Lalan Singh अध्यक्ष थे वो रिजाइन दे दिए।
Lalan Singh अध्यक्ष थे तो Lalan Singh अध्यक्ष थे तो अभी नीतीश कुमार जी ही बने हैं और कोई तो बना नहीं है। अब क्या है कि Lalan Singh जी को चुनाव लड़ना है, सांसद भी हैं, चुनाव लड़ेंगे तो राष्ट्रीय अध्यक्ष रहते हुए उनको लगा होगा कि हम चुनाव इस बार का थोड़ा कड़ा है, टफ है, है ना, लड़ाई कोनो छोट ना होला, तो हो सकता है ये बात दिमाग में आई होगी कि नीतीश कुमार जी को तो चुनाव लड़ना नहीं है, वो न विधानसभा लड़ते हैं ना लोकसभा लड़ते हैं, ठीक है, हो सकता है ऐसी बात हुई होगी। काहे कि अभी का माहौल ऐसा है कि माननीय नीतीश कुमार जी के सत्रह सांसद हैं, बीजेपी ने उनको बीस सीटें दी थी, तीन हारे सत्रह जीते। अब नीतीश कुमार जी की ये जरूर इच्छा होगी कि हमारे जो सत्रह सीट जीता हुआ है, जिन सीटों को हम जीते हैं कम से कम वो सीट हमारे पास रहे। तो ऐसी परिस्थिति में वो अपने सत्रह सीट के लिए अड़ेंगे। महागठबंधन सात आठ पार्टियों की पार्टी है, तो उनको हो सकता है कि तेजस्वी जी बोलें कि हम दस से ज़्यादा न देंगे, ग्यारह से ज़्यादा न देंगे। ऐसा चूंकि मैं मुझे बोलना उचित नहीं लगता है कि कौन आदमी किसको कितना सीट देगा, लेकिन एक अंदाज से, जैसे आप लोग भी पत्रकारिता करते हैं तो आपकी भी एक लिखते हैं ना सूत्रों के हवाले से, तो ऐसा है कि आप, मुझे लगता है कि एक दो महीने में हो सकता है कि सीटों के मामले में, सीटों के बंटवारे से नाराज होकर के नीतीश कुमार जी अलग भी हो जाएं, कोई बड़ी बात थोड़े बात।
क्या लग रहा है बीजेपी में फिर आएंगे नीतीश कुमार जी? ऐसा सब भावना लग रहा है।
देखिए, ये चूंकि हमारे शीर्ष नेतृत्व का प्रश्न है। अब मान लीजिए कि जो सवाल एसपी से किया जाए और वही सवाल दरोगा जी से काहे किया जाए।
नहीं, अमित शाह जी एक बार आए थे लौरिया में तो बोले भी थे कि उनका रास्ता बंद हो चुका है, तो इसीलिए हम पूछे क्या पता दोबारा फिर अगर उनका मन हो जाने के लिए।
हमें तो अ, अमित शाह जी का जो आगमन हुआ था उसमें मंच पे मैं भी था, और जिस तरीके से अमित शाह जी ने कहा, मुझे नहीं लगता है कि नीतीश कुमार जी की वापसी बीजेपी में होगी।
आगे कुछ बातें अगर हो भी तो हमारी पहुंच नहीं और हमारा क्षेत्राधिकार नहीं है कि मैं उस विषय पे कुछ दो शब्द बोलूं, क्योंकि मैं उतना बड़ा नेता नहीं हूं। हमारा शीर्ष नेतृत्व तय करेगा, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि ये संभव है या इसकी संभावना है, मुझे ऐसा नहीं लगता।